नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 5 जून 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में कि यह चंद्र ग्रहण कब और कहां-कहां दिखाई देगा, भारत में यह चंद्र ग्रहण दिखाई देगा या नहीं, साथ ही भारत में यह कितने बजे लगेगा। इस वीडियो में आपको इस चंद्र ग्रहण की संपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी, इसलिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुक्रवार को ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन यह चंद्र ग्रहण लगने वाला है। यह साल का दूसरा चंद्र ग्रहण है जो कि 5 जून की रात को लगने जा रहा है। इसका असर सभी राशि के जातकों पर पड़ेगा। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है। यह चंद्र ग्रहण वृश्चिक राशि और ज्येष्ठ नक्षत्र में लगेगा। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण से 9 घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाता है, जिस दौरान पूजा पाठ से लेकर किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। 5 जून के बाद 21 जून को सूर्य ग्रहण भी लगेगा। तो चलिए जानते हैं कि यह चंद्र ग्रहण किस समय दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 5 जून की रात ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से प्रारंभ होगा, जो कि आधी रात के बाद 6 तारीख को रात दो बजकर चौंतीस मिनट तक चलेगा। इस चंद्र ग्रहण की कुल अवधि लगभग 3 घंटा 19 मिनट है। अब बात करते हैं कि यह चंद्र ग्रहण कहां-कहां देखा जा सकेगा। तो आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। इसके अलावा यह चंद्र ग्रहण यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और एशिया में भी देखा जा सकेगा। आपको बता दें कि 5 जून 2020 को लगने वाला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है। इस चंद्र ग्रहण को लेकर लोग कुछ दुविधा में हैं कि सूतक काल लगेगा या नहीं। ज्योतिष के अनुसार सूतक का प्रभाव तब होता है जब ग्रहण लगता है। दरअसल 5 जून की रात को लगने वाला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है, जिसे माघ चंद्र ग्रहण कहा जाता है। माघ चंद्र ग्रहण में चंद्रमा पर ग्रहण नहीं लगता है, बल्कि चांद मटमैला सा हो जाता है। चूंकि यह ग्रहण बेहद कमजोर होता है, इस कारण इसका सूतक काल इतना प्रभावी नहीं रहेगा। फिर भी आपको बता देती हूँ कि यदि आप इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल का पालन करना चाहते हैं तो इसका सूतक काल चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा।
जो कि 5 जून 2020 की दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण के दौरान आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी हैं। मान्यता है कि ग्रहण के दौरान खाना पीना नहीं चाहिए और न ही किसी भी शुभ काम को शुरू करना चाहिए और सूतक काल लगते ही गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि इस दौरान नकारात्मक शक्तियां काफ़ी प्रबल रहती हैं, जिसका बुरा असर गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी पड़ सकता है। ग्रहण काल के बाद स्नान जरूर कर लेना चाहिए। इसके साथ ही सूतक लगते ही अपने खाने पीने की चीज़ों में तुलसी के पत्ते जरूर डाल लें और इस अवधि में गर्भवती महिलाओं को चाकू, छुरी या तेज़ धार वाली वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना है। और ध्यान रखें कि चंद्र ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का स्मरण करें, उनकी आराधना करें और भगवान के मंत्रों का जाप करें। आप चाहें तो ओम नमः शिवाय और महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं। इसके अलावा ग्रहण के बाद दान भी अवश्य करें। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।